हेलो ट्रेडर्स, इस वीडियो को जरा हम बात करने जा रहे हैं चार स्टॉक्स के बारे में, जिन stock में उनतीस अप्रैल को हम intraday trading कर सकते हैं, यानी शुक्रवार को हम intraday trading कर सकते हैं। इन चार stock के ऊपर हम प्रेडिक्शन करने जा रहे हैं और इसका पीछे का लॉजिक और एनालिसिस हम डिटेल्स में कवर करेंगे और साथ में हम निफ्टी और Banknifty के ऊपर भी एनालिसिस करने वाला है। तो शुक्रवार के लिए हमारा पहला intraday stock होगा कैनरा बैंक। कैनरा बैंक का stock को देखिए, यहाँ पर अब बहुत, बहुत ही अच्छा पैटर्न बना हुआ है। आप देखेंगे इन दोनों रेंज के बीच में ट्रेड करें, एक ट्रायंगल जैसा फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ऊपर का जो ट्रेंड लाइन है बहुत ही अच्छा खासा रेजिस्टेंस लाइन है, यानी बार बार रेजिस्टेंस ले रहे हैं और नीचे का लाइन एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन है, यानी बार बार सपोर्ट ले रहा है। तो देखिए कल अगर मार्केट यहीं से ऊपर चले जाते है तो इस रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, इस रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो हम stock को बाय करेंगे, टू थ्री फाइव पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा टू थ्री सेवन, दूसरा target two three nine and two three three पे हम स्टॉप लॉस का पोजीशन बनाएंगे। लेकिन अगर मार्केट फॉल होता है तो हम इंतजार करेंगे कि इस सपोर्ट को ब्रेक करें। अगर सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे, टू टू नाइन पे stock को सेल करेंगे, टारगेट होगा हमारा टू टू सेवन, दूसरा target two two five and two three one पे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। दूसरा stock होगा बायोकॉन। बायोकॉन का stock अगर देखा जाए तो यहाँ पर इन दोनों रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। आप देखेंगे यहाँ पर भी ऊपर का ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छा खासा रेजिस्टेंस की तरफ काम कर रही है, यानी रेजिस्टेंस लाइन है, और नीचे का लाइन बहुत ही अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है, यानी सपोर्ट ले रहा है। और अच्छे तरफ से देखेंगे तो यहाँ पर फ्लैग पैटर्न बन रहा है, यानी फ्लैग की तरफ देखने को मिल रहा है। तो देखिए कल अगर मार्केट यहीं से नीचे चले जाती है और इस सपोर्ट को ब्रेक होता है, इस सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे, थ्री सेवन वन पे शॉर्ट करेंगे, टारगेट होगा हमारा थ्री सिक्स नाइन, दूसरा target three six seven and three seven three पे स्टॉप लॉस लगाएंगे। लेकिन अगर मार्केट ऊपर चले जाते हैं और इस रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, इस रेजिस्टेंस ब्रेक होने पर हम stock को बाय करेंगे, थ्री एट सिक्स पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा थ्री एट एट, दूसरा target three nine zero and three eight four पे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। तीसरा stock होगा H D F C. H D F C मतलब हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन। तो एच डी एफ सी का stock में देखिए यहाँ पर ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है और इन दोनों रेंज के बीच में यहाँ पर भी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर भी देखा जाए ऊपर का लाइन बहुत ही अच्छा खासा रेजिस्टेंस लाइन है, बार बार रेजिस्टेंस ले रहा है और मार्केट फिर से रिवर्स फॉल हो रहा है, और नीचे का लाइन बहुत ही अच्छा खासा सपोर्ट जोन है, यानी सपोर्ट लेवल है। तो देखिए कल अगर मार्केट यहीं से ऊपर चले जाते हैं और इस रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, रेजिस्टेंस ब्रेक होने पर हम stock को बाय करेंगे, टू टू थ्री फोर पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा टू टू फोर जीरो, दूसरा target two two four five and two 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 six पे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। लेकिन अगर मार्केट फॉल हो जाता है तो हमें इंतजार करने की इस सपोर्ट को ब्रेक करें। अगर इस सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे, टू टू वन थ्री पे शॉर्ट करेंगे, टारगेट होगा हमारा टू टू जीरो एट, दूसरा target two two double zero and two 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 one पे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। चौथा stock होगा H D F C bank. H D F C bank का stock को देखो जरा, देखिए यहाँ पर भी ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है और यहाँ पर नीचे जा रहे हैं ऊपर आ रहे हैं, यानी इन दोनों रेंज के बीच में रेंज बाउंस हो रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर भी ऊपर का ट्रेंड लाइन बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लाइन है, बार बार रेजिस्टेंस ले रहा है यहाँ पर, और नीचे का ट्रेंड लाइन एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल है, यानी बार बार सपोर्ट ले रहा है। तो देखिए कल अगर मार्केट यहीं से फॉल होना शुरू करे और नीचे के सपोर्ट को ब्रेक करता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे, वन थ्री सिक्स फोर पे शॉर्ट करेंगे, टारगेट होगा हमारा वन थ्री सिक्स जीरो, दूसरा target one three five eight and one three seven seven पे स्टॉप लॉस लगाएंगे। लेकिन अगर मार्केट यहाँ से इस ऊपर का रेजिस्टेंस को ब्रेक कर देता है, ये यहाँ पर जा जिसमें क्लोजिंग दिया मार्केट, यहाँ से अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर सकते हैं तो हम stock को बाय करेंगे, बहुत अच्छा बाइंग होगा हमारे लिए। हाँ, वन थ्री सेवन थ्री पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा वन थ्री सेवन सेवन, दूसरा target one three eight zero and one three six nine पे स्टॉप लॉस लगाएंगे। अगर हम निफ्टी के लेवल की बात करें तो देखिए निफ्टी में जो इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए कल निकल कर आ रहे हैं, सबसे इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए आता है वो है सत्रह हज़ार दो सौ तीस का लेवल, यानी सत्रह हज़ार दो सौ पच्चीस का जो लेवल है, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था। पहले देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस था, यहाँ पर रेजिस्टेंस था, लेकिन अभी एक सपोर्ट बनता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए आज जैसे जैसे ब्रेक किया था इस रेजिस्टेंस को, यानी सत्रह हज़ार दो सौ पच्चीस को जैसे ब्रेक किया था, उसके बाद फिर से मार्केट फॉल होता है शाम को दो बजे के बाद, लेकिन फॉल होने के बाद यही रेजिस्टेंस पे यानी एक सपोर्ट आप कह सकते हैं, अभी सपोर्ट में सपोर्ट ले लिया, यानी इससे ब्रेक नहीं कर पाए। तो मतलब कल जो है मार्केट यही से ओपन हो सकती है या तो आपको गैप अप मिल सकते हैं। अगर गैप अप मिल जाता है यानी सत्रह हज़ार दो सौ पच्चीस के ऊपर फिर मिल जाता है तो देखिए आपको जो है आज आज जैसा तेज़ी देखने को मिला था तो कल भी आपको इसी तरह का बहुत ही अच्छा खासा तेज़ी आपको कल भी देखने को मिल सकती है अगर गैप अप मिल जाता है, यानी सत्रह हज़ार दो सौ पचास के सॉरी पच्चीस के ऊपर ओपन हो जाता है गैप अप। क्योंकि देखिए आज भी जो है जब से सबसे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जो था उसका सत्रह हज़ार पचास का लेवल, सत्रह हज़ार पचास के ऊपर ओपन हो जाता है गैप अप, उसके बाद जो तेज़ी देखने को मिला बहुत ही अच्छा तेज़ी था। और कल भी आप इसी प्रकार का तेज़ी का आप इंतज़ार कर सकते हो, क्योंकि अगर गैप अप मिल जाता है तो गैप डाउन मिल जाता है तो आपको मार्केट फॉल होता हुआ नजर आएगा, क्योंकि उसके बाद रेजिस्टेंस निकल कर आ जाता है जो सत्रह हज़ार दो सौ पच्चीस का लेवल है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है कल के लिए। अगर हम बैंक निफ्टी के लेवल की बात करें तो बैंक निफ्टी भी फिलहाल दो लेवल का बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए निकल कर आ रहा है। पहला जो लेवल आता है इंपॉर्टेंट वो जाता है सत्ताईस हज़ार एक सौ पचास का लेवल, सत्ताईस हज़ार एक सौ पचास का लेवल, और दूसरा लेवल आ जाता है सत्ताईस हज़ार छः सौ का लेवल। सत्ताईस हज़ार छः सौ का लेवल हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि देखिए कल अगर सत्ताईस हज़ार छः सौ का ऊपर गैप अप ओपन हो जाता है तो मार्केट में आपको बहुत ही अच्छा तेज़ी आपको देखने को मिल जा सकता है, जैसे आज तेज़ी आज देखने को मिला था। देखिए ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, इससे पहले एक सपोर्ट था, देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस है, इससे पहले भी यहाँ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। मतलब अगर सत्ताईस हज़ार छः सौ को ब्रेक कर जाता है या इसके ऊपर गैप अप ओपन हो जाता है तो बहुत तेज़ी से आपको मार्केट जाता हुआ नजर आएगा ऊपर की तरफ। और जो अगला रेजिस्टेंस हमारे पास निकल कर आ रहा है वो सत्ताईस हज़ार का यानी सैंतीस हज़ार का लेवल तकरीबन 500 पॉइंट ऊपर है। लेकिन अगर मार्केट गैप अप नहीं मिले और सत्ताईस हज़ार छः सौ का लेवल के नीचे ओपन हो जाए, यही कोई ओपन हो जाता है तो मार्केट जो आपको फिर से फॉल होता नजर आ सकता है, क्योंकि इससे पहले आपको रेजिस्टेंस पहले ही रेजिस्टेंस मिल जाएगा, तो इसलिए फॉल होने का पूरा चांस देखने को मिल रहा है। तो हमें इंतजार करना है कि सत्ताईस हज़ार छः सौ का ऊपर ओपन हो जाए तो बहुत ही अच्छा कॉल का पोजीशन बन सकता है कल के लिए, और आज के जैसा तेज़ी आपको कल भी देखने को मिल सकता है।